कार बनाने वाली कंपनियां गाड़ी की सिक्योरिटी को लेकर लाख दावे कर ले, लेकिन आज के दौर में चोर इतने शातिर हैं कि चंद मिनटों में कंपनी के सारे सिक्योरिटी सिस्टम को हैक कर गाड़ी लेकर फरार हो जाते हैं। CCTV में कैद हुआ ये वाकया भी आपको यही सोचने पर मजबूर करेगा। देखिए कैसे महज 5 मिनट में चोर हाईटेक FORTUNER car को लेकर रफू चक्कर हो गए। और अफसोस की बात तो ये है कि सारे सबूतों के बावजूद भी DELHI POLICE कई दिन बीतने के बाद भी कार का पता लगाने में असमर्थ रही है। जब पुलिस कार को ढूंढने में फेल हो गई तो इस कार के मालिक ने सोशल मीडिया का सहारा लिया, जिसके बाद उसके साथ कुछ ऐसा हुआ कि सुनकर किसी को भी रोना आ जाए। दरअसल ये गाड़ी है दिल्ली में घिटौरनी इलाके के रहने वाले आकाश की। आकाश का रियल एस्टेट का बिजनेस है। आकाश की माने तो इसकी गाड़ी में बेहद ज़रूरी कागजात थे जो गाड़ी के साथ चोरी हो गए। आकाश का कहना है कि 25 नवंबर 2020 को रात लगभग 2:30 बजे के आसपास I20 car में 3 चोर आते हैं और चंद मिनटों में ही इसकी FORTUNER कार का लॉक तोड़कर उसे स्टार्ट करने के बाद लेकर फरार हो जाते हैं। मामले की FIR दर्ज कराने के बाद आकाश को पुलिस की तरफ से भी कोई मदद नहीं मिली।
क्या दिक्कत आ रही है अभी तक?
सर, मैंने अपने गांव घिटोरनी से, जैसा हमारा थाना जो पड़ता है वसंत कुंज साउथ पड़ता है, मैंने आकर जाके उनको रिटर्न में कंप्लेंट देने की कोशिश की तो उन्होंने बोला कि MV motor vehicle की जो कंप्लेंट होगी ऑनलाइन होगी। मैंने ऑनलाइन जाके उसको करने की कोशिश की तो जैसे ही हम घिटोरनी डालते हैं मोटर व्हीकल में तो वहाँ पे वसंत कुंज साउथ का कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है, वो रुक जा रहा है, वहाँ पे बार बार कीवर्ड खाली हो जा रहा है। तो मैंने किसी से पूछा एडवोकेट साहब से कि हमें ऐसे ऐसे ऑनलाइन FIR करनी है, मेरी गाड़ी चोरी हो गई है। तो उन्होंने कहा ऐसा कुछ नहीं है कि आप एक काम करो वसंत विहार में कर दो करके, उसका वसंत वीके साउथ नहीं आ रहा है, वसंत विहार करो, वो अपने आप ट्रांसफर करके देंगे वीके साउथ को। अब मैंने अपनी गाड़ी ढूंढू या मैं अब FIR के चक्कर काटता रहूं। अब मैंने उसमें वसंत विहार में उसी दिन 25/11/2020 को नवंबर में मैंने अपनी गाड़ी की FIR करा दी थी वसंत विहार से। अब वसंत विहार थाने वाले मुझे फोन करते हैं कि आप हमें रिटर्न में लिख के दो कि आपसे ये गलती से हो गया है और ये केस वही के साउथ को जाना चाहिए। मैं अपनी गाड़ी ढूंढूं सर, ये FIR के चक्कर काटता घूमूं। अब क्या निजी आदमी के लिए यही काम रह गया कि आप अपनी गलती भी हम ही, दूसरों की गलती हमें सुधारनी पड़े।
जब पुलिस की तरफ से मदद नहीं मिली तब आकाश ने सोशल मीडिया का सहारा लिया और फेसबुक पर पोस्ट डाला कि जो भी उसकी गाड़ी की खबर देगा उसे इनाम दिया जाएगा। लेकिन वो कहते हैं ना कि किस्मत अगर ख़राब हो तो एक के बाद एक कई ठोकरें खाने को मिलती हैं। सोशल मीडिया पर एक शख्स ने खुद को DELHI POLICE का जवान बताते हुए कहा कि अगर आपको आपकी कार चाहिए तो 10,000 रुपये मेरे अकाउंट में डाल दें। अब मरा क्या ना करता। ऐसे हालात में आकाश ने तुरंत दिए गए अकाउंट नंबर में 10,000 रुपये ट्रांसफ़र कर दिए। लेकिन कुछ घंटे परेशान होने के बाद उसे पता लगा कि यहाँ भी उसके साथ ठगी की गई है। फिलहाल आकाश अभी भी अपनी गाड़ी और उसमें रखे कागजात का पता लगाने के लिए हाथ पैर मार रहा है, लेकिन DELHI POLICE की नाकामी के कारण आज घिटौरनी इलाके में गाड़ी चोरी की VARDAAT लगातार बढ़ती जा रही है। इस चोरी की VARDAAT को 2 हफ्ते बीत गए हैं। CCTV की तस्वीर और कई सबूत होने के बावजूद भी DELHI POLICE के हाथ अब तक खाली हैं।